तबियत तो लालो जी की अभी सामाने हैं तबियत में कोई वैसा बहुत ज़्यादा चेंज नहीं हुगा है पिछली बार हमने आपको बताया था कि उनका क्रियाटनीन जो कराया गया तो वो थोड़ा ज़्यादा आया था मैंने दस्मलों में वैल्यू चेंज किया और ऐसे तबियत सामाने तबियत तो ठीक ही है अगर मनाएंगे तो हम लोग आपको कुछ खाने के लिए या इसके लिए जो है कि कुछ फीड़बैक दे देंगे कि आप क्या खा सकते हैं क्या नहीं खा सकते हैं तो उन्होंने मुझे यही कहा कि पार्टी ने यह सरोस्मती से फैसला लिया है कि पुलवामा अटैक जो हुआ है और देश के साथ इतनी बड़ी तराज़दी हुई है उसके चलते उनकी पूरी उनकी पार्टी ने फैसला लिया है कि वो इस बार होली नहीं मनाएंगे यही तो उनसे बात हुई थी मेरी पकवान के लिए हम लोगों ने उनको मना नहीं किया था मने मेरे तरफ से कोई मना ही नहीं थी चुकि यह साल भर का पर्व है और कितने दिनों से यहां पर भरती हैं कब जाएंगे नहीं जाएंगे उपापो की स्थिति है तो हमने उनको बोला था कि अगर आप एक आग मने PCA पुआ या कुछ खाना चाहते तो खा सकते हैं चुकि साल भर का पर्व है और हम लोग जो हिंदूओं के लिए सबस्वड़ा यह पर वह साल में एक बार ही आता है तो हमने उनको बोला था कि आप गुआ खा सकते हैं मीठा में लेकिन मीठ के लिए तो हम लो मना किया था उनको तब यह तो ठीक ही है तो ठीक है मैंकल उनसे मिला था तब यह तो ठीक ह हाँ जैसा उनने बताया हम पूछे कि कैसा होली आपका रहा मैं तो उनसे सेकंड आप में मिलने के लिए आया था तो बोले कि नहीं तो उनका जो सहचर लोग है वो बताये कि गाड़ सुब थे और जो और कोई एक आगादमी थे वही लोग कुछ अभीर उभीर उनको लगाय पैसला लिया है कि इस साल हम लोग वोली नहीं मना रहे हैं तो चुकि वह आते हैं धूप में बैठने के लिए उस समय कुछ लोग जो थे वह अपना मने उल्लास में अभीर या इस सब कुछ जो है कि उनके उपर पाहों पर जो हम लोगा बड़े बुड़ों का जो रिवाज हम लोगा कि उनके पाहों पर हम लोग अभीर अर्जित करते हैं और उनसे अश्रवाद लेते हैं वैसा कुछ लोगों ने किया होगा लेकिन रंग और इसका तो उन्होंने कोई प्रियोग नहीं किया